एलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि सेमसंग गैलेक्सी M35 5G फॉन में आप लोग डिस्प्ले कलरिंग प्रोब्लेम को कैसे सॉल्ब कर सकते हो अगर आपके पास एक सेमसंग गैलेक्सी M35 5G फॉन है और इस फॉन में जो आपको डिस्प्ले कलरिंग प्रोब्लेम देखने को मिल रहा है अगर आपका जो स्क्रीन का कलर है गैस कुछ इस तरीके से जो नेगेटिव कलर का हो चुका है गैस देख सकते हैं फोटो वीडियो जो भी आप लोग यापर से देख रहे हैं वो सब यापर नेगेटिव कलर टाइप का हो चुका है मतलब आपका जो screen का जो color है जो खराब हो चुका है तो केसे आप लोग अपने इस phone में display coloring problem को solve कर सकते हो guys तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसाना है वीडियो को like कर दीजे और channel को भी subscribe जरूर से कर लिजे तो चलिए guys वीडियो को start करते हैं डिस्प्ले coloring problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलका गैस यहापर accessibility का तो इस accessibility के option पे klik कर दीजे click करने के बाद यहाँ पर एक option मिलेगा गैस आपको v-zone enhancements का तो इस v-zone enhancements के option पे आपको CLICK करने के बाद थोड़ा सा नीचे scroll down करेंगे तो आपको option मिलेगा color inversion का तो अगर आपके phone में color inversion का option on रहेगा तो आपके phone में display coloring problem देखने को मिलेगा screen का जो color है guys पूरा जो है negative color का हो जाएगा तो इसको off करने के लिए आपको simply इस switch पे click कर देना है click करने के बाद on off का switch होगा इसको click करके इसको बंद कर देना है जो display coloring problem था guys वो solve हो चुगा भी देख सकते हैं अमारा screen normal हो चुगा है तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy M35 5G phone में आप लोग display coloring problem को solve कर सकते हो तो कैसा लगा guys आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसार आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिल टेक लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए और बाई